नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ ऋतु ज्ञानवानी। इस वक्त बड़ी खबर का जिक्र करते हैं। कमलनाथ के BJP में शामिल होने की अब अटकलें तेज होती जा रही हैं। सांसद नकुलनाथ के भी BJP में जाने की अटकलें तेज हो गई हैं। कल BJP में शामिल हो सकते हैं, ऐसी सूत्रों के हवाले से खबर है कि दोनों ही कमलनाथ और नकुलनाथ दोनों ही दामन थाम सकते हैं BJP का। छिंदवाड़ा दौरा रद्द हुआ है, दिल्ली रवाना हो चुके हैं कमलनाथ। कई विधायक को भी उस उनके साथ BJP में शामिल हो सकते हैं। कयास तरह तरह के लगाए जा रहे हैं। हालांकि अभी तक BJP की तरफ से या कांग्रेस की तरफ से आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है, किसी तरह का कोई बयान नहीं आया है। कांग्रेस के लगातार दिग्गज कहते आ रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ अटकलों का बाजार गर्म है। पर ऐसी जानकारी मिल रही है कि बहुत जल्द, कल भी हो सकता है कि कमलनाथ और नकुलनाथ BJP का दामन थाम लें। अटकलों का बाजार पूरी तरह से गर्म हो चुका है, तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं, पर कांग्रेस मानने को तैयार नहीं। कांग्रेस के दिग्गज जो है वो लगातार कह रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, कमलनाथ कांग्रेस में ही रहेंगे, ये कांग्रेस दावा कर रही है। तो वहीं BJP welcome की तैयारी कर रही है। BJP का कहना है कि अगर वो आना चाहते हैं तो उनका welcome है। एक तरफ से welcome की तैयारी, एक तरफ से दम भरा जा रहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। हालांकि देखने वाली बात यह होगी कि कल क्या होता है। जिस तरह की जानकारी मिल रही है, अटकलों का बाजार गर्म हो रहा है कि कल दोनों पिता पुत्र कमलनाथ और नकुलनाथ BJP का दामन थाम सकते हैं। इससे कहीं ना कहीं कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। ये बड़ी जानकारी इस वक्त आपको दे रहे हैं। नकुलनाथ कमलनाथ का आखिर प्लान क्या है, इस पर तो हर कोई टकटकी लगाए बैठा है कि क्या वाकई में BJP ज्वाइन करेंगे। और अब जो है तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। हालांकि देखने वाली बात होगी, कांग्रेस अभी तक ये मना कर रही है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। बाकी देखना दिलचस्प होगा कि आखिर क्या फैसला ये लिया जाता है। हमारे साथ खास चर्चा के लिए सुधीर दीक्षित जी जुड़ गए हैं। सुधीर जी, कमलनाथ के बात करें या नकुलनाथ की हम बात करें, दोनों की अटकलें बहुत ज्यादा तेज हो चुकी हैं BJP में शामिल होने की, और अगर ऐसा होता है तो सबसे बड़ा झटका ये कांग्रेस के लिए होगा।
देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से मध्य प्रदेश की राजनीति करवटें बदल रही है, जिस तरीके से कमलनाथ को लेकर जो अटकलें चल रही है, नकुलनाथ को लेकर जो अटकलें चल रही है, वो कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश की जो सियासत है उसमें भूचाल लाने वाली है। हालांकि पहले भी ये खबरें चल रही थी कि कमलनाथ जी और नकुलनाथ जो है वो BJP में जा सकते हैं।
लेकिन ये खबरें ज़्यादा पुख्ता तरीके से सामने आ रही थी कि कमलनाथ जी जाए न जाए, चूंकि छिंदवाड़ा इकलौती लोकसभा सीट है जिस पर बीजेपी की नज़र है। बीजेपी लगातार पिछले पाँच साल से उस सीट को अपने पास लाने के लिए काम कर रही है। मध्य प्रदेश की उनतीस सीटों में से अट्ठाईस सीटें उनके पास और इस बार पूरे उनतीस की उनतीस सीट लाने का जो बीजेपी लक्ष्य लेकर चल रही थी, उस लक्ष्य को कहीं ना कहीं पूरा करते हुए बीजेपी दिख रही थी। तो इस बीच में जो अटकलें हुए, उसके बाद कांग्रेस में जो राजनीतिक बदलाव हुए, कमलनाथ वहां पर प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका में थे। चुनाव के जब नतीजे आते हैं तो कहीं ना कहीं कमलनाथ के बाद प्रदेश अध्यक्ष को बदला जाता है, तो वहीं वहां से लेकर ही कई तरह की अटकलें चलनी शुरू हो जाती है कि आखिर यहाँ पर कुछ ना कुछ बदलाव की गुंजाइश है। कमलनाथ के बीजेपी में जाने को लेकर जो बातचीत चल रही है, जिस तरीके का आज के घटनाक्रम की अगर हम ऋतु बात करें तो आप देखेंगे कि कमलनाथ का पांच दिन का छिंदवाड़ा का दौरा था।
हम्म। हम्म।
छिंदवाड़ा दौरे के बाद वो भोपाल आते हैं और भोपाल के बाद दिल्ली जाने की खबर आती है कि वो दिल्ली जाएंगे, साथ में नकुलनाथ भी है।
हम्म।
एक बात और महत्वपूर्ण है कि हमारे जो सूत्र है वो ये खबर बता रहे हैं कि कमलनाथ जी कल जो है नकुलनाथ के साथ बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। सिर्फ इतनी बात नहीं है, बल्कि कांग्रेस के दर्जन भर के करीब जो बड़े नेता है, जो विधायक है, जो कमलनाथ के करीबी लोग हैं, वो भी बीजेपी में जा सकते हैं। ऐसी अटकलें यहाँ पर चल रही है और ऐसी इस तरह की खबरें आ रही हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप लोकसभा चुनाव सिर पर है, आ, महीने भर बाद करीबन आचार संहिता लग जाएगी और जिस तरह से लोकसभा चुनाव होंगे तो राजनीतिक भविष्य तलाशने के लिए ये बदलाव को आप देख सकते हैं।
हम्म। जी।
जी।
वाकई देखिए यहाँ पर किस तरह से बगावत की आग जो है सुधीर जी बढ़ती ही जा रही है लगातार और इस कदर हावी हो चुकी है, जो, जो सबसे ज्यादा करीबी है वो बिल्कुल छोड़ने के लिए तैयार है। हालांकि इस पर हम फिर से चर्चा करेंगे, आप लगातार बने रहिए। इसी बीच एक बड़ी जानकारी भी दर्शकों को दे दें, सैयद जाफर का ट्वीट आया है। सैयद जाफर ने ट्वीट किया, कमलनाथ जी जो फैसला लेंगे उचित होगा, छिंदवाड़ा के विकास राष्ट्र के हित में यह फैसला होगा। ये बड़ा बयान सामने आया है। बता दें कांग्रेस नेता हैं सैयद जाफर, उन्होंने ट्वीट किया है। अभी तक किसी भी तरह की कोई प्रतिक्रिया इस पर कमलनाथ के नेता देने को तैयार नहीं थे। वो साफ तौर से दम भर रहे थे कि कमलनाथ कहीं नहीं जाएंगे, वो शुरू से हमारे साथ हैं, आखिरी तक हमारे साथ रहेंगे। पर अब जो है कहीं ना कहीं स्टेटमेंट बदलना पड़ रहा है। हालांकि पूरी तरह से नहीं कहा है, पर फिर भी कहा है जो फैसला लेंगे उचित होगा, छिंदवाड़ा के विकास राष्ट्र हित में यह फैसला होगा। तो वहीं छिंदवाड़ा में सांसद नकुलनाथ का बड़ा बयान आया है। दमुआ की सभा में सांसद नकुलनाथ बोले हैं कि छिंदवाड़ा को विकास की उस दिशा में ले जाऊंगा जहां कमलनाथ जी नहीं ले जा सके हैं। नकुलनाथ ने जनता से आशीर्वाद मांगा है। यह भी संकेत है कहीं ना कहीं यह कहा जा रहा है नकुलनाथ द्वारा कि जो विकास होना था कमलनाथ के समय वो नहीं हुआ, मैं उस विकास वो विकास को लेकर आऊंगा। ये बातें नकुलनाथ के द्वारा कही गई हैं।
आपने हमेशा अपना प्यार और आशीर्वाद कमलनाथ जी को दिया और आने वाले लोकसभा चुनाव में आप वही प्यार और वही आशीर्वाद मुझे भी देंगे कि मैं दोबारा छिंदवाड़ा को विकास की उस दिशा में ले जाऊं जो कमलनाथ जी ने भी आज तक नहीं किया। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
अब इस पर चर्चा भी करेंगे कि आखिर इतना अटकलों का बाजार गर्म क्यों हो रहा है, अचानक से ऐसा फैसला क्यों लेना पड़ गया कमलनाथ को, या फैसला लेना पड़ रहा है कमलनाथ को, नकुलनाथ को जो बयान आया उस पर भी चर्चा करते हैं। सुधीर दीक्षित जी हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं, अशरफ भी हमारे साथ दिल्ली से जुड़े हुए हैं। आखिर दरबार वहां कैसे लगेगा, कौन कौन पहुंचेगा, इस बारे में भी अशरफ से जानकारी लेंगे। पहले सुधीर जी का रुख कर लेती हूँ। सुधीर जी देखिए, छोटा मोटा नाम नहीं है कमलनाथ, बड़ा नाम है कमलनाथ, और इंदिरा के सबसे ज्यादा करीबी माने जाते थे। इनफैक्ट इंदिरा गांधी उन्हें तीसरा बेटा मानती थी, और इतना बड़ा झटका जब कांग्रेस को लगेगा तो कांग्रेस की हालत क्या होगी। एक ट्वीट भी सैयद साहब का आया है, उन्होंने कहा है कि जो फैसला लिया जाएगा वो सही होगा, जो वो फैसला लेंगे वो सही होगा। तो कहीं ना कहीं अब कांग्रेस भी स्टेटमेंट देने के मूड में आ गई है, देना ही पड़ेगा।
बिल्कुल रितु, देखिए जिस तरीके से अभी आप जिक्र कर रहे थे, आपने नकुलनाथ की सभा में दिए बयान की बात की, सैयद जाफर के आपने सोशल मीडिया पर जो लिखा है उसकी बात की, तो इन कड़ियों को अगर हम जोड़ते हैं रितु, तो कहीं ना कहीं निश्चित तौर पर कोई बहुत बड़ी चीज होने वाली है।
हम्म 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 हम्म
उन कड़ियों को आप जो कहते हैं ना, अगर उसको हम डिकोड करने की कोशिश करते हैं तो ये कहीं ना कहीं ये संकेत देते हैं कि कुछ ना कुछ तो जरूर होने वाला है।
हम्म हम्म
जहां तक कमलनाथ जी के बीजेपी में जाने की बात है, उसको लेकर भी जो बातें चल रही है उसको ये और पुख्ता बल मिलता है। जैसे आपने नकुलनाथ की का जिक्र किया कि जिस स्तर पर कमलनाथ जी नहीं ले जा सके उससे उस स्तर पर या वहां उस लेवल पर मैं अपने छिंदवाड़ा को या अपने क्षेत्र को लेकर जाऊंगा, तो ये जो बयान है नकुलनाथ का ये बहुत अहमियत रखता है।
हम्म
इसको डिकोड करने की अगर आप कोशिश करेंगे तो आप मान के चलिए कि भाजपा लगातार डबल इंजन सरकार की बात करती है।
हम्म हम्म हम्म
मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा को छोड़कर बाकी सभी जगह पर डबल इंजन की सरकार है, अगर हम लोकसभा सांसद के लिहाज से देखते हैं तो।
हम्म
तो ऐसे में अगर छिंदवाड़ा में भी नकुलनाथ का ये संकेत है कि मैं और इसको नए स्तर पर ले जाऊंगा, विकास के नए पैमानों पर अगर छिंदवाड़ा को ले जाऊंगा, तो वो तभी संभव है रितु कि जब वहां पर भी डबल इंजन का जो आ, सरकार या डबल इंजन का जो आ, पावर है वो वहां पर मिले।
हम्म हम्म
तो ये संकेत वो देते कि आखिर ये कहने की आवश्यकता क्यों पड़ रही है। करीबन 45 साल से कमलनाथ जी छिंदवाड़ा की राजनीति में सक्रिय है।
हम्म
छिंदवाड़ा और कमलनाथ जी एक दूसरे के पर्याय माने जाते हैं। छिंदवाड़ा का जो मॉडल है उसके पूरे देश में, दुनिया में चर्चा होती है।
हम्म
तो ऐसी कड़ी में नकुलनाथ भी आ, पिछले बार से सांसद है, 2018 के चुनाव से सांसद है और इस तरीके से अगर वो बयान देती है तो कहीं ना कहीं इसमें कुछ न कुछ होने की जो उम्मीद है वो जरूर जागती है।
कांग्रेस को पूरी तरह से, सुधीर जी, कांग्रेस को पूरी तरह से कटघरे में यहाँ पर खड़ा कर दिया।
जहां तक एक बात हम करेंगे कि।
इस बयान को अगर हम बारीकी से देखें, इस पर विचार करें, मंथन करें, तो कांग्रेस को शायद जो करना चाहिए था, ये कांग्रेस को जो सपोर्ट देना चाहिए था या जो जिम्मेदारी सौंपनी चाहिए थी, भरोसा करना चाहिए था या और ज्यादा आगे बढ़ाना चाहिए था, वो कांग्रेस की ओर से नहीं किया गया। ये भी इसके कहीं ना कहीं मायने हैं। आपके पास लौटूंगी, अशरफ भी लगातार दिल्ली से जुड़े हुए हैं। अशरफ, क्या लगता है दरबार कब तक दिल्ली में लग सकती है? अटकलें तेज, बाजार गर्म है पूरी तरह से। कमलनाथ, नकुलनाथ शामिल हो सकते हैं बीजेपी में?
हाँ देखिए रितु, कमलनाथ और नकुलनाथ को लेके राजनीतिक गलियारों में बहुत जबरदस्त चर्चाएं हैं, लगातार उनको लेके अलग अलग अटकलें लगाई जा रही है और इसी बीच वो दिल्ली लैंड कर चुके हैं।
हम्म
एयरपोर्ट पे उनका जहाज जो था वो लैंड कर चुका और अब से कुछ ही मिनटों में वो बाहर भी आने वाले हैं एयरपोर्ट से। तो जब वो आ जाएं और वो उसके बाद कोशिश की जाए कि, कि क्या स्थिति, अगर वो कुछ बोलते हैं तो हो सकता है कि आज ये जो इतने दिनों से एक धुंध सी छाई हुई है राजनीति पे वो कमलनाथ को लेकर वो साफ हो जाए। लेकिन अटकलें जबरदस्त चल रही हैं कि कमलनाथ और नकुलनाथ ये कोई बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं और इसको लेकर पिछले सवा महीने से लगातार कयास लगाए जा रहे हैं। और अब जब बीजेपी का राष्ट्रीय अधिवेशन दिल्ली में हो रहा है तो इस बीच में कमलनाथ को लेकर और अटकलों का बाजार गर्म हो गया है। अब क्या स्थिति है, क्या इसके लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन दावा यही किया जा रहा है कि कमलनाथ का जो मोह है कांग्रेस से खत्म हो चुका है, मोह भंग हो चुका है, वो भाजपा ज्वाइन कर सकते हैं।
जी। हम्म।
लेकिन ये सिर्फ अटकलें हैं, आधिकारिक रूप से ना तो कांग्रेस कुछ इस पर बोल रही है ना बीजेपी इस पर बोल रही है, सिर्फ कयास लगाए जा रहे हैं।
हम्म।
और कयास इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि इतने दिनों से बातचीत चल रही है कि वो आ सकते हैं। ना तो कमलनाथ ने इस चीज का खंडन किया ना नकुलनाथ, वो इन दोनों पे चुप हैं।
हम्म।
अगर वो लोग कोई जवाब देते तो हो सकता था ये जो अटकलें राजनीतिक गलियारों में लगाई जा रही है उस पर विराम लगता, लेकिन अब कोई इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि राजनीति जो है पूरी तरह से संभावनाओं का खेल है, संभावनाओं पर ही सब कुछ होता है।
हम्म। हम्म।
तो हो सकता है कि आज की परिस्थिति जो जैसी बन रही है तो उसमें नकुलनाथ और कमलनाथ अपना राजनीतिक भविष्य भाजपा में ज्यादा सुरक्षित महसूस करते हो।
हम्म।
तो ये इस पर सिर्फ संभावनाएं हैं और आप कह सकते हैं कि क्या, कल क्या होगा क्या नहीं होगा उस पर अटकलें आज लगाई जा रही हैं।
ठीक।
लेकिन कि अब स्थिति क्या होगी उसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि दो दिन का अधिवेशन है।
हम्म। जी।
इस अधिवेशन में संभावनाएं कम है कि भाजपा में नकुलनाथ या कमलनाथ ज्वाइन करें।
हम्म। ठीक ठीक, आप लगातार नजर बनाए रखिएगा अशरफ, आपसे अपडेट लेते रहेंगे कि आखिर दरबार लगता है क्या, कुछ उस दरबार में भी होता है, ये भी देखने वाली बात होगी।
इसके बाद हो सकता है कि कुछ।
फिलहाल के लिए बहुत शुक्रिया सुधीर जी। जब इतनी अटकलें लगी रही है तो थोड़ी अटकलें अगर और लगाई जाए, कमलनाथ अगर बीजेपी में जाते हैं तो क्या उनकी पुरानी ख्वाहिशें पूरी होंगी, किस तरह की जिम्मेदारी उन्हें मिल सकती है, या क्या सोच करके वो जा रहे होंगे, क्या बंदर बाट वहां पर होगी, इस बारे में भी थोड़ी चर्चा हो जाए।
बिल्कुल ऋतु, बहुत सही बात आपने कही है कि अगर अटकलें चल रही है तो आपने सुना होगा एक शेर है कि जब बात निकली है तो दूर तलक जाएंगी, तो जाहिर तौर पर है कि जब बात ये निकली है तो दूर तलक जा सकती है।
हम्म हम्म
अटकलों पर अगर हम बात करते तो अटकलें लगाने के लिए जब तक कि कुछ भी पुष्टि नहीं हो जाती, आप कई तरह के अटकलें लगा सकते हैं, सभी तरह के अटकलें लगा सकते हैं।
हम्म हम्म
अगर मैं आपको अटकलों की बात कहूं तो जिस तरह की अटकलें चल रही हैं, यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि हो सकता है कि कमलनाथ छिंदवाड़ा से लोकसभा का चुनाव लड़े और नकुलनाथ जो है वहां पर विधानसभा के उपचुनाव कराकर नकुलनाथ को उपचुनाव में लड़ाया जाए विधानसभा के चुनाव में।
हम्म हम्म
एक ये अटकल हो गई। दूसरी अटकल ये होती है कि अगर कमलनाथ जी जा रहे हैं, नकुलनाथ जी जा रहे हैं, साथ ही साथ 10 से ज़्यादा या दर्जन भर से ज़्यादा विधायक और बड़े लोग जा रहे हैं, तो क्या स्थिति बनती है?
हम्म
अगर उसका हम आकलन करेंगे, उसको हम डिकोड करने की कोशिश करें, जो अटकलों की आपने बात की करें, तो कहीं ना कहीं किसी न किसी वादे पर या किसी प्रॉमिस को लेकर ही <coughs> सॉरी माफ कीजिएगा, इस तरह के किसी वादे को लेकर शायद वो जाए कि ऐसा कुछ प्रॉमिस हुआ हो जिसको लेकर वो जा सकते हैं।
जी
तो जो अटकलों की आप बात करें, अटकलें कुछ भी लगाई जा सकती है। अलग अलग मीडिया जो ग्रुप्स है, अलग अलग व्हाट्सएप के जो ग्रुप्स हैं, उनमें कई खबरें चल रही हैं कि Madhya Pradesh में कमलनाथ को बड़ा पद दिया जा सकता है और इसको लेकर कोई बात हो सकती है, उनके साथ जो लोग जाएंगे उनको कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है।
हम्म
तो कहीं ना कहीं जिस तरह से आपने देखा है कि Madhya Pradesh में हाल ही में विधानसभा के चुनाव के नतीजे आए हैं, एक बड़ा बदलाव हुआ है, मुख्यमंत्री के तौर पर बड़ा बदलाव हुआ है, मंत्रियों के तौर पर बड़े बदलाव हुए हैं।
हम्म
तो जिस तरीके से भाजपा आगे बढ़ रही है, लगातार नई चीज़ों को लेकर जा रही है, अपने टारगेट सेट कर रही है, 50% से ज़्यादा वोट के वो टारगेट सेट कर रही है और आ, सभी जगह पर ज़्यादा से 400 से पार सीटों का लोकसभा का वो टारगेट सेट कर रही है।
हम्म हम्म
आ, तो जब अगर माहौल मुफीद हो, सारी चीज़ें अपने हिसाब से दिख रही है, मुफीद हो, और जब दरवाजे खुले हो, सब जगह से लोग आके भाजपा ज्वाइन कर रहे हो, तो इस तरह से अगर जो चीज़ें हो रही है तो ऐसी में कमलनाथ जी को लेकर जो अटकलें चल रही है उनमें कुछ ना कुछ है।
हम्म
जैसे ये भी कहा जाता है कि अगर धुआं है तो कहीं ना कहीं आग लगी होगी, तो इनको जो खुलासा वो तभी हो पाएगा।
वाकई हम्म
सूत्र तो ये भी बता रहे हैं कि आज इसमें कोई बड़ा डेवलपमेंट नहीं होगा, लेकिन कल जो है कमलनाथ और नकुलनाथ भाजपा में शामिल हो सकते हैं, उनके करीबी कुछ लोग भी शामिल हो सकते हैं। एक बात और है कि अब ये देखना होगा कि Madhya Pradesh से या कमलनाथ के जो इलाका है महाकौशल की अगर हम बात करते हैं, वहां से कुछ नेताओं की जाने की खबरें हैं, तो कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे तो दिल्ली की टिकट कितने लोगों ने बुक कराई है, अब तो सवाल ये आना बाकी है कि कितने लोगों की दिल्ली की टिकट बुक है।
हम्म
जी
वाकई यहाँ पर सुधीर जी सवाल ये भी है कि शायद कमलनाथ सोच रहे होंगे कि शायद मैंने बहुत लेट कर दिया, चुनावों से पहले ही शायद मुझे ये फैसला ले लेना चाहिए था, अगर मैं फैसले फैसला समय रहते ले लेता तो शायद मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ BJP में होता, बड़े पद के साथ साथ शायद BJP में होता, शायद ये भी उनके जहन में चल रहा होगा। फिलहाल उन्होंने ये सोच लिया है कि अब और देर ना की जाए।
ये बहुत गलत बात है आप।
साला यार मेरे कहने तो
बोल रहा था वो रुके थे।
अरे यार। क्या उसने कहा क्या? सुना क्या?
वो बोलना ही शुरू किए थे।
तुम्हारे पास है कुछ?
पता नहीं क्या है सुनो।
तो बड़ी बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं, दिल्ली पहुंच चुके हैं कमलनाथ। कमलनाथ के बीजेपी में शामिल होने की अटकलें अब तेज हो चुकी है। बता दें आपको, छिंदवाड़ा का दौरा रद्द हो चुका है, दिल्ली वो पहुंच चुके हैं। एकदम से ये निर्णय उनके द्वारा लिया गया और दिल्ली के लिए वो रवाना हुए। अब दिल्ली पहुंच चुके हैं और ऐसे भी कयास लगाए जा रहे हैं कि कई सारे दिग्गज, कई सारे लोग, कई सारे नेता उनके साथ हैं जो बीजेपी का दामन उनके साथ थाम सकते हैं। और ये भी हो सकता है कि दिल्ली में अब कुछ ही देर बाद दरबार लगे, न्योता मिल गया हो, बुलावा आ गया हो और वो पहुंचे हैं दिल्ली और कुछ ही देर बाद हो सकता है ट्वीट हम देखें, प्रोफाइल बदली हुई देखें या बहुत सारी चीजें जो हमें देखने को मिलेंगी। कल हालांकि कयास लगाए जा रहे हैं कि कल बीजेपी स्वागत कर सकती है कमलनाथ का, कल बीजेपी में कमलनाथ शामिल हो सकते हैं। पलके बिछाए बैठे हैं वो नेता जो चुनाव के समय कमलनाथ को कोस रहे थे, अब पलके बिछा करके अगर बीजेपी में शामिल होते हैं कमलनाथ तो उनका स्वागत करेंगे वो नेता जो कोस रहे थे चुनाव के समय। अटकलें तेज हो चुकी है, दिल्ली पहुंच चुके हैं कमलनाथ और अब ऐसा कयास लगाया जा रहा है कि जल्द से जल्द दिग्गजों के साथ मुलाकात उनकी होगी और कल बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए अनूप हमारे साथ जुड़ गए। अनूप, क्या अपडेट मिल पा रहा है? दिल्ली पहुंच चुके हैं कमलनाथ, नकुलनाथ, क्या मुलाकात संभव है? कब तक मुलाकात संभव है? किस किस से मुलाकात संभव है? विस्तार से बताइए।
देखिए, आपको बता दूं कि अभी बीजेपी राष्ट्रीय परिषद की बैठक चल रही है और सा, सारे जो आ, बड़े नेता हैं वो इस बैठक में मौजूद रहेंगे। लेकिन जिस तरह से राजनीतिक गलियारों में चर्चा चल रही है कि कमलनाथ और नकुलनाथ और उनके जो समर्थक विधायक हैं वो बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। जो सूत्र बता रहे हैं, जो बीजेपी के सूत्र बता रहे हैं, उनका कहना है कि अगर कोई भी आ, दूसरी पार्टी का नेता अगर बीजेपी में शामिल होना चाहता है तो उसके लिए दरवाजे खुले हैं।
हम्म हम्म
लेकिन किस तरीके से अभी बातचीत चल रही है, आ, किस तरीके से आगे बढ़ना है, आ, कौन कब शामिल होगा, इसको लेकर अभी बीजेपी ने अपने पत्ते नहीं खोले हैं। जहां तक बात है आ, कांग्रेस की, तो जाहिर सी बात है कि अभी भी कहीं ना कहीं कांग्रेस के बड़े नेताओं का अगर आ, बयान देखें तो उनका कहना है कि कमलनाथ कांग्रेस को छोड़ करके कहीं नहीं जाने वाले हैं। संजय गांधी से लेकर के उनका एक पुराना रिश्ता कांग्रेस के साथ जुड़ा हुआ है। लेकिन जिस तरह से राजनीतिक अटकले अटकलों का बाजार गर्म है, ये देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले वक्त में किस तरीके से कमलनाथ और नकुलनाथ और उनके जो समर्थक नेता हैं वो किस तरीके से बीजेपी में शामिल होते हैं।
हम्म
लेकिन बीजेपी के लिए दरवाजे किसी के लिए बंद नहीं है, क्योंकि आपने देखा कि किस तरीके से जो तमाम जगहों पर चाहे वो महाराष्ट्र में कांग्रेस के बड़े नेता ने बीजेपी का थाम दामन थामा है।
हम्म
तो अब चूंकि लोकसभा चुनाव है, ऐसे में बीजेपी चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा अगर बड़े लोग बीजेपी में शामिल होते हैं तो उनके लिए ज्यादा एक तरह से फायदा होगा, क्योंकि देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ कर दिया है कि बीजेपी को 370 सीटें चाहिए और बीजेपी के लिए एक-एक सीट का महत्व है।
हम्म। हम्म।
ऐसे में एक सीट भी वो खोना नहीं चाहती है और अगर बीजेपी जैसी पार्टी में अगर कोई शामिल होता है तो उनका वो स्वागत करेगी।
हम्म।
जी
ठीक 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 ठीक। ये भी बड़ा दिलचस्प होगा अनूप देखना कि आखिर कितना बड़ा जमावड़ा वहां पर लगता है, कौन कौन उनके साथ पहुंचते हैं, इस बारे में कुछ जानकारी मिल पाई है क्या कि कितनी टिकटें बुक हुई हैं, साथ में कमलनाथ के कौन कौन पहुंचा है, कौन कौन शामिल हो सकता है?
देखिए, अभी इंतजार करना पड़ेगा जब पूरा फैक्ट जो है वो सामने आ जाएगा।
हम्म। ठीक।
देखिए, अभी सारी चीजें जो है वो स्पष्ट नहीं है। आ, कह सकते हैं कि अगर बातचीत भी चल रही है तो बहुत ही अभी आ, ब, आ, अंदर खाने बातचीत चल रही है, अभी आ, कोई भी चीज बाहर नहीं आई है।
हम्म। हम्म।
और बीजेपी के नेताओं से जब इस बाबत बात की जाती है तो उनका कहना है आ, कि देखिए अभी राष्ट्रीय परिषद की बैठक चल रही है तो पूरा ध्यान जो है वो सभी नेताओं का इस बैठक में है। लेकिन अगर कोई भी कद्दावर नेता, देखिए उनका साफ कहना कि कोई भी कद्दावर नेता अगर मोदी सरकार की उपलब्धियों, मोदी सरकार की योजनाओं से अगर आ, वो आ, प्रभावित होकर के अगर पार्टी में वो शामिल होते हैं तो उनका वो स्वागत करेंगे।
हम्म।
जी
दस दिन से तो ऐसा लग रहा है अनूप कि प्रिपेयर्ड होगी कांग्रेस, आ, क्योंकि दस दिनों से ही ये लगातार सारा घटनाक्रम चल रहा है, अटकलें तेज हो रही हैं, तो प्रिपेयर्ड तो कांग्रेस कहीं ना कहीं होगी, एकदम से झटका तो नहीं मान सकते। अंदर मनाने का सिलसिला चल रहा होगा, हालांकि भले कमलनाथ नहीं माने होंगे, पर अब इसे झटका नहीं मान सकते। झटका शायद दस दिन पहले था जब ऐसी खबरें थी।
नहीं, बिल्कुल देखिए झटका नहीं है कांग्रेस को, तो एक कह सकते हैं कि कांग्रेस इस बात को समझ रही है कि पार्टी का जो जनाधार है वो खिसक चुका है।
हम्म। हम्म।
आ, कहीं ना कहीं जिस तरीके से विधानसभा चुनाव हुए और जिस तरीके से कांग्रेस को आ, का, एक तरह से कह सकते हैं कि करारी हार का सामना करना पड़ा, दूसरी तरफ पे इंडिया ब्लॉक इन्होंने बनाया था, इंडिया अलायंस बनाया था और जिस तरीके से इंडिया अलायंस में भी एक के बाद एक उनके घटक दल जो हैं जो उस समय उसमें शामिल दिख रहे थे, जिस तरीके से कांग्रेस का दामन उन्होंने छोड़ा, तो जाहिर सी बात है उनके लिए बहुत आश्चर्य की बात नहीं है कि बड़े नेता अगर छोड़ के जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरी तरफ आपको बता दूं कि एक जब अभी राज्यसभा के उम्मीदवार बनाए गए तो महाराष्ट्र में अशोक चौहान जब बीजेपी का उन्होंने दामन संभाला, दामन थामा तो उन्हें राज्यसभा सीट दी गई।
हम्म।
इसके अलावा आरपीएन सिंह जो कांग्रेस के बड़े नेता थे उनको भी जो है वो राज्यसभा उम्मीदवार बनाया गया है।
हम्म।
तो ये कहा जा सकता है कि अगर दूसरी पा, पार्टी से भी अगर BJP में कोई नेता, बड़ा नेता, जनाधार वाला नेता अगर आता है तो उसे पार्टी सम्मानित करती है, उन्हें कहीं कॉर्नर में नहीं छोड़ती है। तो ये बात भी सभी के जहन में है, कहीं ना कहीं उनको अछूत नहीं माना जाता है। तो जाहिर सी बात है कि देखना दिलचस्प होगा। और जहां तक कमलनाथ की बात है तो कमलनाथ मध्य प्रदेश के एक बड़े नेता के तौर पर जाने जाते हैं और छिंदवाड़ा में उनकी अच्छी पकड़ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
BJP के लिए छिंदवाड़ा सीट जीतना इतना आसान नहीं है अगर कमलनाथ नहीं रहते हैं तो।
ठीक। हम्म। हम्म।
तो ये सारी बातों का कैलकुलेशन कहीं ना कहीं BJP के रणनीतिकार और कमलनाथ अपने तरीके से कर रहे होंगे।
हम्म।
देखिए अभी कुछ भी सतह में नहीं है, जाहिर सी बात है कि धीरे धीरे चीजें जिस तरह से स्पष्ट होगी।
नामुमकिन चीजों को मुमकिन कैसे करना है ये बखूबी जो है BJP जानती है और शायद इसी वजह से ये खेला भी हो रहा है। आप लगातार बने रहिए। राजेश करमेले भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राजेश, क्या लगता है फौज पहुंच चुकी है, फौज में कौन-कौन शामिल है जो दिल्ली कमलनाथ पहुंचे हैं, उनके साथ कौन-कौन शामिल है, कौन-कौन से ऐसे नेता हैं जो दामन थाम सकते हैं, इस बारे में कुछ जानकारी मिल पाई है क्या?
जी देखिए, हमने आज सुबह जब कमलनाथ अपने बंगले से बाहर आए थे, काफी जमावड़ा था उनके बंगले में।
हम्म। हम्म।
अमूमन अभी दो चार दौरे में इतना जमावड़ा देखने को नहीं मिल रहा था। हमने बात करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने साफ तौर पर इनकार कर दिया कि किसी तरह की कोई ऐसी बात नहीं है। वो पहले दमुआ हमेशा की तरह जैसे दौरे होते हैं, जो निर्धारित कार्यक्रम है उसमें जाएंगे, उसके बाद वो भोपाल के लिए रवाना हो जाएंगे।
हम्म। ठीक।
ये सारी बातों से साफ था कि उन्होंने इस बात से इनकार कर दिया या कहीं ना कहीं ये बात को समय से पहले बताना नहीं चाहते। दूसरी चीज, उनके बारे में जो ये कहा जा रहा था कि छिंदवाड़ा से सातों छह विधायक, एक मेयर और तमाम जनप्रतिनिधि शामिल होंगे, वो अभी यहीं पे हैं।
हम्म।
हाल फिलहाल हमारी सारे लोगों से बात हुई है, किसी का भी ये कहना नहीं है कि वो दिल्ली जा रहे हैं या दिल्ली जाने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये साफ तौर पर नजर आता है कि ये बेहद गोपनीय रखा जा रहा है, किसी तरह की किसी के पास कोई जानकारी नहीं है और कोई कुछ बताने को तैयार नहीं है।
हम्म।
हमारे सूत्र जो बता रहे हैं, पिछले दस दिनों से जो हलचल चल रही है, कैलाश विजयवर्गीय यहाँ आए थे, उनसे सवाल किया गया था कि क्या पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और सांसद नकुलनाथ जाएंगे, तो उन्होंने स्पष्ट कर दिया था कि हमारे दरवाजे बंद है।
हम्म।
उसके बाद ये कयासों का दौर खासतौर पर छिंदवाड़ा में बंद हो गया था।
हम्म।
लेकिन हाल फिलहाल में जो बीडी शर्मा भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष है, उन्होंने साफ कर दिया कि हमारे दरवाजे खुले और इसके बाद तेजी से अटकलों का दौर शुरू हो गया।
हम्म।
आज सुबह से लेकर लगातार इस बात को लेकर जानकारी लगाने की कोशिश लोग कर रहे हैं कि क्या ऐसा संभव है।
हम्म।
दिल्ली पर लोगों की नजरें हैं, टीवी पर लोगों की नजरें हैं कि ऐसा अगर होगा तो कब होगा और कौन-कौन जाएंगे।
हम्म। हम्म।
जी
जी ठीक, लगातार बने रहिए। सुधीर जी का रुख करती हूँ। सुधीर जी, इतना विपक्ष कमजोर होता जा रहा है, जनाधार अपना खोता जा रहा है, आखिर किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं? 2024 के चुनाव है, शायद जितनी ताकत थी शायद वो भी नहीं बचेगी अगर इस तरह से दिग्गज एक के बाद एक BJP में शामिल होंगे या दूसरी पार्टियों का रुख करेंगे तो कहां कैसी स्थिति पैदा होगी आने वाले समय में कांग्रेस के लिए?
बिल्कुल, देखिए Madhya Pradesh में कांग्रेस की लोकसभा में इकलौती ताकत कमलनाथ है और नकुलनाथ सांसद है वहां सर छिंदवाड़ा से।
हम्म हम्म
तो ऐसी परिस्थिति में अगर जब वो भी वहां से चले जाएंगे तो कहीं ना कहीं ये अंदाज़ा लगाना बहुत आ, मुश्किल नहीं है कि कांग्रेस के लिए आगे जाकर क्या परिस्थितियां बनने वाली है।
हम्म
कांग्रेस इसको कैसे रिकवर करेगी इस चीज़ से, क्योंकि छिंदवाड़ा और कमलनाथ को आप अलग अलग करके नहीं देख सकते, वो दोनों एक दूसरे के पर्याय माने जाते हैं।
हम्म हाँ।
यहाँ तक कि कमलनाथ को जो है छिंदवाड़ा का गांधी तक बोला जाता है।
हम्म
जिस तरह के वो लोगों के लिए वहाँ उपलब्ध रहते हैं, जिस तरह का उन्होंने काम किया हुआ है, जो छिंदवाड़ा उनके दिल में बसता है। अगर आप कमलनाथ जी के पास जाकर कभी भी आप छिंदवाड़ा का जिक्र छेड़ेंगे तो उनके चेहरे पर जो चमक दिखती है उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि छिंदवाड़ा को लेकर वो कितने संवेदनशील हैं या छिंदवाड़ा को लेकर वो आ, कितना अपनापन रखते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसी परिस्थिति में अगर छिंदवाड़ा से नकुलनाथ शामिल हो जाए और वहां से अगर ये BJP से टिकट लड़ेंगे तो ऑलरेडी ये आप देखिएगा कि जो पूरी उनतीस सीटों का जो BJP का टारगेट है वो पूरा करना कहीं ना कहीं पहले से ही आप मान सकते हैं कि चुनाव के पहले से BJP ये शायद मान सकती है कि हमारी पूरी उनतीस सीटें Madhya Pradesh में आ रही हैं।
हम्म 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 सुधीर जी, ये जो पूरा घटनाक्रम हो रहा है, राजनीतिक घटनाक्रम हो रहा है, इसे देखकर अब ये लगता है कि राजनीति कहीं ना कहीं एक नौकरी हो गई है, जॉब हो गई है कि जहां ज्यादा अच्छा इंक्रीमेंट मिला वहां पर रुख कर लिया, विचारधारा नहीं बची है।
हालांकि जब चुनाव होता है तो कुछ कहा जाहिर है, देखिए मैंने पहले भी ये बात कही थी और कई साल पहले भी मैंने ये बात कही थी जब इस तरह की जब बातें होती थी, दल बदल होता था चीज़ें, तो मैंने ये कहा था कि ये जो राजनीति है, मौजूदा की जो राजनीति है वो सुविधा की राजनीति है, जहाँ पर मुझे अपना अस्तित्व मिलेगा, जहाँ मुझे अपना मान सम्मान मिलेगा या जहाँ पर मुझे लगता है कि मैं लाइमलाइट में बना रहूँगा, उन चीज़ों को देखकर या हवा का रुख भाप कर आप कहते होंगे, कई राजनेताओं के बारे में आपने सुना होगा कि उन्हें राज सियासत के मौसम विज्ञानी कहा जाता था, उन वो ये भांप लेते थे कि क्या होने वाला है और उस लिहाज से वो पार्टी बदलते रहते थे।
हम्म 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 हम्म
तो राजनीति में ये सारी चीजें होना कोई बड़ी बात नहीं है रितु, ये आ, सालों से चलता आ रहा है। और जो आयाराम गयाराम की जो आपने कहानी अगर आपको है तो सुनी होगी कि हरियाणा में एक नेता थे, उनको लेकर ये कहावत चर्चित होती थी कि आयाराम और गयाराम, कि वो किस पार्टी में जा रहे हैं, क्या जा रहे हैं।
हम्म
और जिस तरह से आपने कहा कि नौकरी की तरह ये हो गई है, तो निश्चित तौर पर है कि जहां पर बेहतर सुविधाएं मिलेंगी, जहां पर चीजें बेहतर मिलेगी, तो बेहतर विकल्प की तलाश हर व्यक्ति को होती है।
हम्म
और निश्चित तौर पर जहां पर भी उसे बेहतर विकल्प मिलेगा तो व्यक्ति उसको चुनने का जो आज़ादी है वो उसके पास होती है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन विचारधारा की जो आप बात करते हैं कांग्रेस में, लेकिन विचारधारा की अगर हम बात करते हैं तो विचारधारा तब मायने रखती है जब विचारधारा को एक मुट्ठी के तौर पर चलाया जाए।
जी वाकई हम्म
आप देख सकते हैं कांग्रेस में इसकी थोड़ी सी कमी नजर आती है अगर आप राजनीतिक विश्लेषकों से अगर बात करेंगे।
हम्म ठीक ठीक ठीक। सुधीर जी, मैं फिर से लौटूंगी। एक और बड़ी खबर, बड़ी जानकारी इस वक्त दर्शकों को दे दे। विधानसभा चुनाव के दौरान News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh ने नकुलनाथ से खास बातचीत की थी, तब उन्होंने क्या कुछ कहा था MP को लेकर, उनके विजन छिंदवाड़ा के विकास को लेकर, सुनिए आप भी।
Madhya Pradesh को लेकर आपका विजन क्या है? आप एक युवा नेता हैं, आप युवाओं की बात करते हैं, आप स्पोर्ट्स को बहुत प्रमोट करने की बात करते हैं, क्या विजन है आपका?
देखिए, मैं तो चाहता हूँ, मैं छिंदवाड़ा की बात करता हूँ क्योंकि मैं सांसद छिंदवाड़ा से हूँ।
हम्म।
मैं चाहता था कि छिंदवाड़ा एक एजुकेशन हब बने, एक मेडिकल हब बने और स्पोर्ट्स हब हब भी बने।
हम्म। हम्म।
मैंने शुरुआत की सांसद क्रिकेट कप की, इससे यूथ जुड़ता है। तो क्योंकि मैं युवा हूँ, मैं युवाओं के बारे में भी सोचता हूँ।
हम्म। आपने ये भी घोषणा की कि Madhya Pradesh की हम आईपीएल टीम बनवा देंगे। आपने युवाओं से सुझाव मांगा कि उनका नाम बता दीजिए।
ये कमलनाथ जी के वचन पत्र में है और नाम, जहाँ तक नाम का सवाल है, मैंने Madhya Pradesh की जनता से सुझाव मांगे हैं, मुझे अच्छा नाम बताइए।
हम्म। हम्म।
तो विकास की ओर लेकर के जाना है Madhya Pradesh को, छिंदवाड़ा को, ये नकुलनाथ कहते हुए नजर आए। और अटकलों का बाजार तो गर्म है, दिल्ली भी पहुंच चुके हैं। अब दिल्ली में दरबार कब लगता है, क्या होता है? कल की अटकलें अलग है कि कल BJP में शामिल हो सकते हैं नकुलनाथ कमलनाथ, हालांकि देखने वाली बात होगी। यहां रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौट रहे हैं।